हेल्थ संबंधी जानकारी आपको मिलती रहे, इसलिए ज़रूरी है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं।
इस वीडियो में चेहरे को खूबसूरत बनाने के होम्योपैथिक तथा घरेलू उपाय। पहला घरेलू उपाय है मुल्तानी मिट्टी और पानी। सर्दी के मौसम में त्वचा की सुरक्षा व निखार के लिए किसी बर्तन में मुल्तानी मिट्टी को घोलकर एक घंटे बाद चेहरे व शरीर के अन्य भागों पर लेप कर लें। इस लेप को लगाने के बाद आधा घंटे तक धूप का सेवन करें और धूप में जब पूरा मुल्तानी मिट्टी का घोल सूख जाए, उसके बाद फिर गर्म पानी से स्नान कर लें। ऐसा करने से जो रोमकूप हैं उनमें जमा मैल निकल जाएगा और त्वचा में निखार आ जाएगा। तो इस तरह से आप इस घरेलू उपाय को घर पे भी आसानी से कर सकते हैं। दूसरा घरेलू उपाय है गेहूं, हल्दी, सरसों का तेल और पानी। 50 ग्राम गेहूं के आटे में एक चौथाई भाग हल्दी मिला लें, फिर एक चम्मच सरसों का तेल और ज़रा सा पानी मिलाकर उसका पेस्ट बना लें और इस पेस्ट को स्नान से पूर्व चेहरे, हाथ पैरों पर लगाएं और कुछ देर सूखने दें। जब पेस्ट सूख जाए तो हथेली से रगड़ कर हटा दें और हल्के गर्म गुनगुने पानी से स्नान करें। इससे त्वचा की खुश्की दूर होती है, साथ ही त्वचा में निखार व मुलायमपन भी आ जाता है। खास बात, इस उपटन स्नान में साबुन का इस्तेमाल न करें, यानी उपटन लगाने के बाद साबुन का उपयोग न करें। इस तरह से त्वचा की दाग धब्बे झुर्रियाँ हट जाएंगी। तीसरा घरेलू उपाय है थोड़ा सा कच्चा दूध लेकर उसमें रुई का फाहा भिगोएं, फिर उस फाहे को त्वचा, चेहरे व शरीर के अन्य भागों की त्वचा पर हल्का हल्का फेरें। ऐसा करने से त्वचा की गंदगी रुई में लिपट जाएगी। यह एक प्रकार का दुग्ध स्नान भी कहलाता है। इसके बाद सामान्य रूप से स्नान करें, त्वचा का रूखापन दूर हो जाएगा, साथ ही त्वचा पर होने वाले दाग धब्बे झुर्रियाँ आदि विकार भी दूर हो जाएंगे और त्वचा का जो झुर्रियाँ हैं और जो भी उस पर दाग धब्बे बन रहे होंगे वो सब खत्म हो जाएंगे। इन घरेलू उपाय के साथ ये होम्योपैथिक ट्रीटमेंट अपनाएं और इस होम्योपैथिक ट्रीटमेंट के अंदर जो इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण केमिकल हैं वो आपकी त्वचा की गंदगी को बाहर निकालेंगे। Silk and sty cream S B L company का आता है। इसके अंदर aloe vera extract, calendula, stearic acid और ग्लिसराइल मोनोस्टेरेट पाया जाता है, जो कि स्किन की पूरी गंदगी को बाहर निकाल देगा। जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नया अपडेट आपको मिलती रहे और जानकारी बढ़ती रहे और इस तरह से बीमारियों को कम किया जा सकता है। Thank you.